गजेंद्र मोक्ष स्रोत्र हिंदी में श्री सुकदेब जी कहते हैं बुद्धी के द्वारा पिछले अध्याय में वर्णित रिती से निस्चे करके तथा मन को हिर्दय देश में इस्थिर करके वह गजराज अपने पूरो जन में सीख कर कंठस्त किये हुए सर्वसरिष्ट एवं बार बार दोहराने योग निम्रिकी स्रोत का मन ही मन पाठ करने लगा गजेंद्र मन ही मन कहते हैं जिनके प्रवेश करने पर ये जड़ सरीर और मन आदी भी चेतन बन जाते हैं ओम सब्द के द्वारा लक्षित तथा संपूर्ण सरीर में प्रकिरती एवं पुरूस रूप से प्रविष्ट हुए उन सर्व समर्थ पर में स्वर को हम मन ही मन नमन करते हैं जिनके सहारे यह बिस्वटिका है जिनसे यह निकला है जिन्होंने इसकी रचना की है और जो स्वयम ही इसके रूप में प्रगट हैं फिर भी जो इस द्रिश्य जगत से एवं इसकी कारण भूतार पकिरती से सरवता परे बिलक्षन है एवं स्रेष्ट है उन अपने आप ब बने हुए भगवान की मैं सरन लेता हूँ अपने संकल्प सक्ती के द्वारा अपने ही स्वरूप में रचे हुए और इसलिए स्रिश्टी काल में प्रकट और प्रड़य काल में उसी प्रकार और प्रकट रहने वाले इस सास्त्र परसिद्ध कारे कारण रूप जगत को जो पंटित द्ष्टी होने के कारण साक्षी रूप से देखते रहते हैं उनमें से लिप्त नहीं होते वे चक्छु आधी प्रकासकों के भी परम प्रकासक प्रभू मेरी रक्षा करें समय के प्रभाह से संपुर्ण लोकों के एवं ब्रमभादी लोक पालों के पंच भूत में प्रवेश कर जाने पर तथा पंच भूतों से लेकर महत्व प्रयंत संपुर्ण कारणों के उनकी परम करुना सरू प्रकिर्ती में लीन हो जाने पर उसमें दुर्येग्य तथा अपने परमधाम में जो सरव व्यापक भगवान सब और प्रकासित रहते हैं वे प्रभु मेरी रक्षा करें। भिन भिन रूपों में नाट करने वाले अभिनेता के वास्तविक रूप को जिस प्रकार साधारन दर्सक नहीं जान पाते। उसी प्रकार तत्तु प्रधान देवता तथा रिसी भी जिन के स्वरूप को नहीं जानते फिर दूसरा साधारन जीब तो कौन जान सकता है अथवा वर्णान कर सकता है वे दुर्गम चरित्रवाले प्रभु मेरी रक्षा करें। आसकती से सरवदा छूटे वे संपुन प्रानियों में आत्म भुद्धी रखने वाले सबके अकारन हितु एवं अतिसाय साधू सभाव मुनिगर्ण जिनके परम मंगल में सरूप का साथकार करने की इच्छा से बन में रहकर अखर्ण ब्रहम चर आदी और लौकिक बुरतो का पालन करते हैं वे प्रभु ही मेरी गती हैं जिनका हमारी तरह कर्म बस ना हो तो जन्म होता है और ना जिनके द्वारा अहंकार प्रेडित कर्म ही होते हैं जिनके निर्गुन सरूप का ना तो कोई नाम है ना ही रूप है फिर भी समयानुसार जगत की स्रिष्टी एवं प्रलाय संगहार के लिए स्वेक्षा से जर्म आदी को स्विकार करते हैं। प्रभु को नमस्कार है। स्वेक्षा से जर्म आदी के समुदाय रूप, संपुर्ण पिंडों के ज्याता, सबके स्वामी एवं साक्षी रूप आपको नमस्कार है। सबके अंतर्यामी प्रकिरती के भी परम कारन किन्तु स्वेम कारन रहित प्रभु को नमस्कार है। संपुर्ण इंद्रियों एवं उसके बिस्यों के ज्याता, समस्त प्रतीतियों के कारन रूप, संपुर्ण, जड़, प्रपंच एवं सबकी मूल भूता, अविद्या के द्वारा सुचित होने वाले तथा संपुर्ण, बिस्यों में अविद्या रूप से भासने वाले सब आपको नमस्कार है सबके कारण किन्तु स्वेम कारण रहित तथा कारण होने पर भी परिनाम रहित होने के कारण अन्य कारणों से बिलक्षन कारण आपको बारंबार नमस्कार है संपूर्ण वेदों एवं सास्त्रों के परम तात्पर मोक्च रूप एवं सरेष्ट पुरूसों की परम गती भगवान को नमस्कार है जो त्रिगुन रूप काश्टों में छिपे हुए ग्यान रूप अगनी है उक्तगुनों में हल चल होने पर जिनके मन में स्रिष्टी रचने की ब्रह्म वृति जागरित हो उड़ती है तथा आत्म तत्त्त की भावना के द्वारा विधी निसेद रूप सास्त से उपर उठे के वे ग्यानी महात्माओं में जो स्वेम प्रकासित हो रहे हैं उन प्रभू को मैं नमस्कार करता हूं मुझ जैसे सरनागत पसुतुल्य और विद्या ग्रस्त जीवों की और विद्या रूप फासी को सदा के लिए पुन रूप से काट देने वाले अत्याधिक दयालू अंतर्यामी रूप से प्रकट रहने वाले सर्व नियंता अनंत परमात्मा आपको नमस्कार है शरीर, पुत्र, मित्र, घर, संबत्ती एवं कुटुम्बियों में आसक्त लोगों के द्वारा कठिंता से प्राप्त होने वाले तथा मुक्त पुरूसों के द्वारा अपने हि प्रकट की कामना से भजने वाले लोग अपनी मन्चाही गति पा लेते हैं अपितु जो उन्हें अन्य प्रकार्ट के आयाचित भोग एवं अविनासी पारसद सरीर भी देते हैं वे अतिसे दयालू प्रभू मुझे इस विपत्ती से सदा के लिए उबार लें जिनके अन्य भक्त जो वस्तुतह एक मात्र उन भगवान के ही सरन में हैं धर्म अर्थ आदी किसी भी पदार्थ को नहीं चाहते अपितु उन्हीं के परम मंगल में एवं अत्यंत बिलक्चन चरित्रों का गान करते हुए आनंद के समुद्र में गोते लगाते रहते हैं उन अभिनासी सर ब्यापक सर्वस्रेष्ट ब्रंभादी के भी नियामक और भक्तों के लिए प्रकट होने पर भी भक्ति योग द्वारा प्राप्त करने योग अत्यंत निकट होने पर भी माया के आवरन के कारण अत्यंत दूर प्रतीत होने वाले इंद्रियों के द्वारा अगम्य तथा अ अंतर रहित किन्तु सब के आदी कारण एवं सब ओर से परिपूर्ण उन भगवान की मैं अस्तुति करता हूँ। बरंभादी समस्त देपता चारो वेद तथा संपूर्ण चराचर जीव नाम और आकृती भेद से जिनके अत्यंत सुक्ष्म अंस के द्वारा रचे गए हैं। परमात्मा से प्रकट होता है और पुनह उन्ही में लीन हो जाता है। वे भगवान ना तो देवता हैं, ना असुर्ण ना मनुस्य हैं, ना नीरियक मनुस्य से नीची पसु पक्षी आदी किसी योनी के प्रानी हैं। वे ना तो इस्तरी हैं, ना पुरूस और ना नपुनसक ही हैं। ना वे ऐसे कोई जीव हैं, जिनका इन तीनों ही स्रेनियों में समावेश हो सकें। ना वे गुन हैं, ना कर्म हैं, ना कार हैं, ना तो कारन ही हैं। सब का निसेद हो जाने पर जो कुछ बचा रहता है, वही उनका स्वरूप हैं। और वे ही सब कुछ हैं। ऐसे भगवान मेरा उद्धार के लिए आर्वी भूत हूं। मैं इस गरह के चंगुल से छूट कर जीवित नहीं रहना चाहता, क्योंकि भीतर और बाहर, सब और से अग्यान से ढखे हुए इस हाती के सरीर से मुझे क्या लेना है। मैं तो आत्मा के प्रकास को ढख देने वाले उस अग्यान की निवरिती चाहता हूं, जिसका काल करम से अपने आप नास नहीं होता, अभीतु भगवान की दया से अथवा घ्यान के उदए से होता है। इस प्रकार मोक्ष का अभिलासी मैं विश्व के रचईता, स्वेम विश्व के रूप में प्रकट तथा विश्व से सर्वता परे विश्व को खिलोना बना कर खेलने वाले विशो में आत्म रूप से ब्याप्त अजनमा सरो ब्यापक एवं प्राप्त वस्तुओं में सर्व स्रेष्ट स्री भगवान को केवल प्रनाम ही करता हूँ उनकी सरन में हूँ जिनोंने भगवत सक्ती रूप योग के द्वारा कर्मों को जला डाला है वे योगी लोग उसी योग के द्वारा सुद्ध किये वे अपने हिर्दय में जिनें प्रकट हुआ देखते हैं उन योगे स्वर भगवान को मैं नमस्कार करता हूँ जिनकी त्रिगुनात्मक सक्तियों का राग रूप वेग और सहय है जो संपुर्ण इंद्रियों के विषय रूप में प्रतीत हो रहे हैं तथा भी जिनकी इंद्रियां विषयों में ही रचि पची रहती है ऐसे लोगों को जिनका मार्ग भी मिलना और संभव है उन सरनागत रक्षक एवं अपार सक्ति साली आपको बार बार नमस्कार है जिनकी अविध्या नामक सक्ति के कारे रूप अहंकार से ढके हुए हैं अपने स्वरूप को वह जीव जान नहीं पाता उन अपार महिमा वाले भगवान की मैं सरन आया हूँ जिसने पुर्वोक्त प्रकार से भगवान के भेद रहित निराकार स्वरूप का वर्णन किया था उस गजराज के समीप जब ब्रंभा आदी कोई भी देपता नहीं आये तो भिन भिन प्रकार के विशिष्ट बिर्ग्रों को ही अपना स्वरूप मानते हैं तब साक्षात स्री हरी जो सबके आत्मा होने के कारण सर्वदेप स्वरूप हैं वहां प्रकट हो गए उप्रियुक्त गजराज को उस प्रकार दुखी देखकर तथा उसके द्वारा पढ़ीवी अस्तुती को सुनकर सुदर्शन चक्रधारी जगदाधर भगवान इक्छा नुरूप वेगव गरूर जी की पीठ पर सवार होकर अस्तवन करते हुए देपताओं के साथ ततकाल उस अस्थान पर आप पहुँच गये जहां वह हाथी था सरवर के भीतर महावली गरह के द्वारा पकड़े जाकर दुखी हुए उस हाथी ने आकास में गरूर की पीठ पर सवार चक्र उठाए हुए भगवान स्रीहरी को देखकर अपनी सुड को जिसमें उसने पूजा के लिए कमल का एक फुल ले रखा था उपर उठाया और बड स्रीहरी एका एक गरूर को छोड़ कर नीचे जील पर उतर आये वे दया से प्रेरित हो ग्रह सहित उस गजराज को ततकाल जील से बाहर निकाल लाए और देबताओं को देखते ही देखते चक्र से मुह चीर कर उसके चंगुल से हाथी को उबार लिया हमारे हिंदू सास्त्रों के अनुसार जब आप किसी भयंकर मुसीवत में फसे हो तब गजेंद्र मोक्ष का पाठ करने से भगवान विश्णू आपको उसी प्रकार बाहर निकाल लेते हैं जैसे गजराज को मगर मच्च के मुह से बाहर निकाला था इसका पाठ करने से तमाम दोसों से भी मुक्ती मिलती है करजों से भी मुक्ती मिलती है